टोचलो गईज आज हम बनाते है छोले आज हम झोले बनाने वाले हैं वो भी काले चने से यूजुली चोले वाइट चने से बनते है जो इस साइज में थोड़े बड़े होते हैं बट आज मैं यहाँ पे ब्लैक बेंगल ग्राम्स ले रही हूँ और हाँ वीडियो को एन तक देखिए और अगर मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा यहाँ पे मैंने 4 टेबल स्पून अफ और लिया है इसमें मैंने एक पटेटो को फ्राइ कर लिया है अच्छे से आलो को हमें स्लाइटी गोल्डन होने तक फ्राइ करना है जिसरी एक कलर आ लिया है इस टाइम पे हमें इसे निकाल लेना है इसमें ओली की कॉंटेटी ज़्यादा रहती है अब तेल में हम एक तेज पता दो इंच दाल चीनी एक बड़ी लाइची एक टी स्पून जीरा डालेंगे अब हम दो मेडियम साइज की ओनियन चॉप्ट डालेंगे इसमें और अच्छे से मिक्स कर लेंगे अरियन को हमें स्लाइटिली गूल्डण होने तक पकाना है अब हम दैनलेंगे एक तेबलस्पून जिणर गालिक पेस्ट डे टी स्पून चिली पाउडर हाफ टी स्पून टोमरिक पाउदर एक ती स्पून कोरियांडर पाउडर ऐसे हमें अच्छे से mix कर लेना है और 2 मिनित रोज पे ना ना मसाले को कूक कर लेना है अब हम इसमें दो बड़े टमाटो किस Kी produce डालेंगे और इसे अच्छे से mix कर लेंगे और इसे तब तक कूक करना है जब तक कि gravy से oil separate ना हो जायए जब gravy से oil से प्रिट हो जाए इस तरह तो इसमें हमें fried potatoes डाल देने हैं और इसमें अच्छे से mix कर लेना है अब हम इसे cover करके cook करेंगे 3-4 मिनिट तक मैंने एक कप काला चना भिगा के रखा था पांच गंटे के लिए और उसी को मैंने cook कर लिया है पांच सीटी लगा के salt डालके वही मैंने इसमें add कर लिया है और उसी boil चने में 2 टेबल स्पून चना मैंने मिक्सर में grind कर लिया था इसे यह होगा कि आपकी जो ग्रेवी यह थोड़ी थिक हो जाएगी और इसे अच्छे से mix कर लेना है इसमें अब मैं पाने डालूँगी जो चना का पानी है न बॉल किया हुआ जो बज गया कुकर में वो में डालूँगी और आप पानी अपने हिसाब से डाली आप उच कितना थिक ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से अच्छे से mix हो जाने के बाद हम इसमें salt अट करेंगे टेस्ट के लिए फिर हम इसे mix करेंगे अब इम इसको cover करके 2 मिनट के लिए cook कर लेंगे अब हम इसमें एक टीस्पून कसूरी मेती दालेंगे क्रेश कीवी और एक टेबिल स्पून छोले मसाला डालके अच्छे से mix कर लेंगे और लास्ट में हम इसमें कोरियंडर लीज दाल देंगे मतलब थोड़ी से कोटमीर डाल देंगे चॉप्ट कीवी और यहां पे मैंने चेक किया है कि जो पटेटो में ने फ्राय करके डाले थे वो अच्छे से कोख हो गए यानि तो मैंने पोक करके देखा तो पटेटो अच्छे से कोख हो गए है और आपकी बहुत ही टेस्टी काला चना की ग्रेवी तैयार है आप इसे रोटी, राइज, नान किसी की साथ भी खा सकते हो थैंक्स पूर वाचिंग